सिनमा शो में आज बात शारुखान की जवान की प्रिवियू वीडियो की जिसमें उनके टाटू की चर्चा हो रहे बताएंगे सलमान ने जवान के इस प्रिवियू वीडियो पर क्या कहा विजे सेतुपती की फिल्म में कौन बनेगा विलिन और कंगा गराणाव पर खुद को BJP सद्द से बताने वाले शक्स ने क्या लगाया आरो मगर शो शुरू करने से पहले बता दें इस हफते का मेरा नाम है क्यालेंडर आचुका है इसे चेक आउट कर लेजिए तो चलिए डालते हैं नजर आज की बड़ी ख़बरों पार टिमोथी शायव में की फिल्म वॉंका का ट्रेलर आ गया फिल्म 1964 में रिलीज हुई नॉबल चार्ली अन दे चॉकलेट फैक्टरी पर बेस्ट होगी जिसमें टिमथी विली वॉंका बने हैं जो चॉकलेट बनाता है ये फैंटेसी ड्रामा फिल्म 15 दिसम्बर को रिलीज होगी सिल्मान ने शारुखान की जवान की प्रीविव वीडियो को शेर किया जिसमें पठान का भी जिक्र किया उन्होंने कहा कि जवान का ट्रेलर उन्हें काफी पसंद आया और वो पहले ही दिन ये फिल्म देखने जाएंगे जया बच्चन की फिल्म में मिली, कोशिश और बावर्ची के रिमेक की अनौंस्मेंट हुई है प्रेड्यूसर अनुश्री महता, अभीर सेन गुपता और समीर राजसिपी के साथ मिलकर इन तीनों फिल्मों के रिमेक्स को प्रेड्यूस करेंगे जल दिन पर काम शुरू हुगा कपिर शर्मा की फिल्म जुईगाटो, Academy of Motion Picture, Arts and Science की लाइबरेरी में शामिल हो गई है डारेक्टर नंदिता दास ने अपने इंस्टिग्राम पर अनौंस किया कि उनकी फिल्म जुईगाटो को ओसकर की लाइबरेरी में शामिल किया जा रहा है शारू खान ने अपनी अपकॉमिंग फिल्म जवान से जुड़े सभी लोगों को शुक्रिया कहा है शारूफ ने सभी के ट्वीट को रीट्वीट करते हुए डारेक्टर एटली, एक्टर विजेस सितुपती, डांस डारेक्टर शोभी पॉलराज, सुनील ग्रोवर, योगी बाबू, एडिटर रूबीन, सुमित, अरोडा और म्यूजिक डारेक्टर अनिरोध रवी चन्वन को फिल्म से जुडने के लिए शुक्रिया कहा, जमी शेरगिल की हाइस्ट कॉमेडी ड्रामा फिल्म, चूना की रिलीज डेट आ गए है, पुषपेंदुनात मिश्रा के डिरेक्शन में बनी है मूवी, चूना तीन अगस को नेट्फिक्स पर प्रिमेर होगी, दिलजी तो स पान जस्वन सिंग खाला की बायोपिक में काम कर रहे हैं, CBFC से मूवी को ए सर्टिफिकेट मिला है, सेंटर बोर्ड ने मूवी में 20 कट्स भी लगाने को कहा है, जिसके बाद फिल्म के में CBFC के इस निर्ने के खिलाफ हाई कोट पहुँच गए है, बॉलिवूड हंगामा की फिल्म तेजस की टीम पर धोखा धड़ी का आरोप लगाया है, साथ ही लीगल एक्शन लेने की बात कही है, बॉलिवूड हंगामा की रिपोर्ट के मताबे, मयंक ने कहा कि उन्होंने कंगना रुनौत की मीटिंग्स कई बड़े नेताओं से करवाई, उन्हें शूटिंग क खिलाफ लीगल एक्शन लेंगे, आईशमान खुराना जल्दी ड्रीम गर्टू में नजर आने वाले हैं, पिंक फिला से बात करते हुए आईशमान ने शारुखान की तारीफ की, उन्होंने कहा कि शारुखान ने उनकी जैसे कई आक्टर्स को कुछ अलग और हट कर करने के लिए इंस्पायर किया है, आईशमान ने कहा कि उनका ड्रीम रोल शारुखान का बाजिगर है, वो बाजिगर तो करना चाहते है, शारुखान की फिल्म जवान के प्रीवीव वीडियो में शारुखान के सिर पर एक टैटू बना है, जिसे लेकर बाते हो रहे हैं, कई रिप रिपोट्स में ये भी कहा जा रहा है कि शारुख के सिर पर बने इस टैटू में संस्क्रिप में कुछ लिखा हुआ है, हाला कि वीडियो में शारुख का टैटू ठीक तरस्त दिख नहीं रहा है, इसलिए कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी, लियो के बात थलपती विजे डाइरिक्टर शंकर के साथ अगली फिल्म कर सकते हैं, इंडिया टुडे की रिपोर्ट के मताबिक विजे की सत्तर्मी फिल्म शंकर के साथ होगी, बताया जा रहा है, शंकर ने विजे को स्क्रिप्ट नरेट कर दी है, अब जल्द ही इस पर अनौंस्मेंट हो सकती है, या मादुरी और शारुक की फिल्म देवदास का एक किस्ता सनाय जाते हैं, आज ये फिल्म 21 साल ही हो गई है, मगर क्या आप जानते हैं कि इस मूवी की वज़े से मुंबई में बहुत सारी शादिया टाल दी गई, दरसल फिल्म की शूटिंग में 275 दिन, पच्चिस सो ला मुंबई के सारे जनेरेटर, फिल्म सिटी या फिल्मिस्तान में भंसाली के सेट पर होते थे, हालत इतनी खराब हो गई थी कि मुंबई में शादी करने वाले लोगों को जनेरेटर नहीं मिल रहा था, और शादिया लगातार टल रही थी, ये शायद वो पहली फिल्म थी, जिसके रीव्यू में किरदारों के कपड़ों पर बात हुई थी, मादुरी का एक एक लहंगा 30-30 किलो का होता था, जिसे पहरने के बाद वो बड़ी मशक्कत से डान्स कर पाती थी, फिल्म फिल्म रिलीस हुई और बाकी सब इतिहास बन गया, आपके इस फिल्म से क्या या आदे जुडिया में कॉंशेशन में जरूर बताए, जुड़रे हम से देखती रहे ललला टॉप सिनिमा, शुक्रिया